यहाँ तक ठीक है? आगे समझ में? फिर ये सोर्स कोड है ना, कंपाइलर के द्वारा एट ए टाइम रीड किया जाएगा। एरर वगैरह चेक होने के बाद उसको ऑब्जेक्ट है ना कोड में कन्वर्ट कर देगा। फिर उसके बाद इंटरप्रेटर आएगा। अब इंटरप्रेटर क्या करेगा? लाइन बाय लाइन रीड करके आउटपुट जनरेट कर देगा। ठीक है, क्या करेगा? लाइन बाय लाइन रीड करके आउटपुट जनरेट कर देगा। ठीक है, और वो ईएक्सी कोड या मशीन कोड में कन्वर्ट कर देगा। फिर ये कोड हमारा एग्जीक्यूट कर जाएगा। अब ये कोड कैसे चलेगा? इसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम के पास इंस्ट्रक्शन जाएगा। और ऑपरेटिंग सिस्टम के पास क्या होता है? सिस्टम कॉल्स, है ना? क्या होता है? सिस्टम कॉल्स एक फ़ंक्शंस होते हैं पहले से बने बनाए। जैसे मान लिया सी में लिखा प्रिंट एफ़ या प्रिंट, है ना? यहाँ पे जो फ़ंक्शन आएगा सिस्टम, है ना, कॉल्स में, उसका नाम रहेगा राइट। क्या नाम है? राइट। तो वो फ़ंक्शन कॉल होगा। सिस्टम कॉल्स जो है वो प्री डिफाइंड फ़ंक्शंस हैं। किसके पास? ऑपरेटिंग सिस्टम के पास। किसके पास? ऑपरेटिंग सिस्टम के पास। फिर वो जो सिस्टम जो होंगे ना कॉल्स, वो जाकर के कर्नल से इंटरेक्ट करेंगे। अब कर्नल भी क्या है? एक फ़ंक्शन ही है, लाइब्रेरी है। फिर वो कर्नल किससे इंटरेक्ट करेगा? रेलेवेंट ड्राइवर से। ड्राइवर भी क्या है? फ़ंक्शन ही है, लाइब्रेरी है। फिर वो हार्डवेयर से जाके इंटरेक्ट करेगा और वो एग्जीक्यूट करेगा। ठीक है यहाँ तक? चलो आगे काम शुरू करते हैं। जब भी कोई प्रोग्राम बनाते हैं ना तो उसके तीन होते हैं फ़ेज़। ठीक है, क्या क्या फ़ेज़ होता है? एक तो एल्गोरिथम पहले, मतलब स्टेप्स, दूसरा फ्लो चार्ट मतलब उसका डायग्राम से दिखाना, थर्ड जो होता है वो कोडिंग होता है। तो हम लोगों ने एल्गोरिथम और फ्लो चार्ट कल देख लिया था, आज सीधा स्टार्ट करेंगे कोडिंग। ठीक है, बाकी जिसने नहीं देखा है देख लेना रिकॉर्डिंग पिछली क्लास वाला, ये सब समझ में आ जाएगा। अब प्रोग्रामिंग आज से स्टार्ट करेंगे अपन। अब सी में हमें प्रोग्राम करना है, क्या करना है? तो सी का प्रोग्रामिंग स्ट्रक्चर देखते हैं। तो सी में जो प्रोग्रामिंग स्ट्रक्चर होता है वो ये होता है, देखो। सबसे फ़र्स्ट प्रोग्राम का जो एंट्री पॉइंट होगा, ठीक है, जहाँ पे सबसे फ़र्स्ट है ना प्रोग्राम एग्जीक्यूट होते ही एंटर करता है, उसका नाम है मेन नाम का एक फ़ंक्शन है। क्या है? मेन नाम का फ़ंक्शन है। इसका एक्सटेंशन दे देंगे डॉट सी।
ठीक है, आ गया समझ में आई बात? लिखो, ये प्रोग्राम का एंट्री पॉइंट है, एंट्री पॉइंट, या इसी को बोलते हैं, है ना, प्रोग्राम एग्जीक्यूशन फंक्शन। इसके बिना प्रोग्राम नहीं चलेगा, सारा का सारा यहीं पे होगा। कहीं भी चला सकते हो, ऑनलाइन भी चला सकते हो, कोई सा भी कर लो। उनका एक रिटर्न टाइप होता है, हमें कुछ भी रिटर्न नहीं करवाना है तो यहाँ पे लिख देंगे वॉइड। ठीक है, क्या लिख देंगे? वॉइड। बट जनरली क्या किया जाता है, ऑपरेटिंग सिस्टम को कोई इंटीजर भेजा जाता है, सिग्नल, तो यहाँ पे कर देंगे I N T, है ना, क्या लिख देंगे, और यहाँ लिख देंगे रिटर्न, कुछ भी इंटीजर लिख सकते हैं। ठीक है, हाँ, ये बेसिक स्ट्रक्चर है। क्या बोल रहा है? देख लेंगे। देखो यहाँ लिखना ऑनलाइन सी कंपाइलर है ना, ठीक है, यहाँ पे कर लेना। अब देखो यहाँ बाय डिफॉल्ट स्ट्रक्चर मिल रहा है बना बनाया। ठीक है, अब रहा कुछ डिस्प्ले करवाना है, कुछ प्रिंट करवाना है, क्या करना है, कुछ प्रिंट करना है, तो उसके लिए फंक्शन आता है पहले से बना बनाया, जिसका नाम है, मैं वापस खुद से लिख देता हूँ, इसको हटाओ। ठीक है, हमें कुछ प्रिंट करवाना है तो एक फंक्शन आता है जिसका नाम है, है ना, प्रिंट एफ। ठीक है, क्या नाम है, है ना, प्रिंट एफ।
अब यहाँ हेलो लिख देंगे, ठीक है, क्लियर है। लेकिन दिक्कत क्या है, सो देखो फंक्शन जितने यूज होंगे ना प्री डिफाइंड, वो डायरेक्ट तुम एक्सेस नहीं कर सकते, क्योंकि जितने फंक्शंस हैं वो सारे किसी न किसी लाइब्रेरी मतलब फोल्डर में रखे हुए हैं, डायरेक्टरी में रखे हुए हैं, जिनको यहाँ पे कहते हैं हेडर फाइल। क्या बोलते हैं? तो सबसे फर्स्ट इनका हेडर फाइल ऊपर ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। क्या करना पड़ेगा? हेडर फाइल ऐड करना पड़ेगा। इसका जो हेडर फाइल है उसका नाम है S T D I O dot H. आई बात समझ में? ठीक है। अब इसको ऐसे नहीं लिख सकते डायरेक्ट, इसके लिए एक कीवर्ड आता है जिसका नाम है इंक्लूड, है ना। क्या नाम है? इंक्लूड। तो समझ में आ रहा है? डायरेक्ट नहीं लिख सकते, उसके लिए लिखना पड़ेगा इंक्लूड। क्या लिखना पड़ेगा? अब हमारा, हमारा जो प्रोग्राम है उसका एंट्री पॉइंट कहाँ पे है? मेन है ना, मतलब रन किया हमने तो सबसे फर्स्ट हमारा कंट्रोल यहाँ पे आएगा, ठीक है। कहाँ पे आएगा? यहाँ पे आएगा। बताओ सही है? यहाँ पे आएगा ना कंट्रोल, तो ये तो रीड ही नहीं होगा, यहाँ पे इसके पास गया ही नहीं, ये तो रीड ही नहीं हुआ, सीधे यहाँ आएगा, यहाँ के बाद यहाँ आ जाएगा, तो इसको तो जानता ही नहीं, क्योंकि ये वाला जब तक रीड नहीं होगा ये फिर कैसे आएगा, नहीं आएगा। हमें क्या करवाना है, मेन से पहले कंट्रोल को यहाँ भेजना है इसको रीड करने के लिए, समझ में आ रहे हो? तो एंट्री पॉइंट यहाँ के जगह पे यहाँ से स्टार्ट करना है, मतलब मेन से बिफोर कुछ प्रोसेस हो जाए उसके लिए एक सिंबल बनाया गया जिसको बोलते हैं प्री प्रोसेस डायरेक्टिव्स। क्या बोलते हैं? उसका सिंबल शॉर्ट में दिया गया हैश। क्या दिया गया? समझ में आया? अब रन करोगे आगे हेलो, चलो अब नोट्स लिखो।